नमस्कार बच्चों, मैं doctor Sumant Singh, Teachers Academy online platform Prayagraj से। बच्चों, आज मैं बात करूंगा UPPSC GDC Assistant Professor 2024। मैं बात करूंगा बॉटनी की। बॉटनी में बात करूंगा बुक्स की और स्टडी प्लान की। आपको पता है कि यूपीपीएससी जीडीसी की वैकेंसी कभी भी आ सकती है और सारे सब्जेक्ट का जो मिला दिया जाए, जो उसमें पोस्ट है वो आपका कितना है, फाइव थ्री सिक्स, पाँच सौ छत्तीस पोस्ट हैं। और आपको ये भी पता है कि जो यूपीपीएससी जीडीसी का एग्ज़ाम होता है वो राजकीय डिग्री कॉलेज में उस पोस्टिंग होती है। राजकीय डिग्री कॉलेज में पोस्टिंग के लिए यूपीपीएससी जीडीसी का, जीडीसी का एग्ज़ाम करवाया जाता है। पहले क्या होता था कि जो रिटन टेस्ट होता था वो स्क्रीनिंग होता था, पूरा सिलेक्शन इंटरव्यू के आधार पर होता था। लेकिन उसमें थोड़ा सा लोगों को शिकायत थी कि भैया इसमें मेरा बहुत अच्छा हुआ था, सिलेक्शन नहीं हुआ। उसको दूर करने के लिए अब की बार, आ, शासन ने ये कह दिया कि भैया कि आप जो रिटर्न के नंबर हैं वो, आ, जो है उससे इंटरव्यू कॉल होगा, लेकिन जो फाइनल सिलेक्शन होगा वो रिटर्न प्लस इंटरव्यू दोनों मिला करके तब सिलेक्शन होगा। तो इसमें जो है ईमानदारी ज़्यादा आती है, ईमानदारी इसमें ज़्यादा होती है। तो देखिए, मैं आज बात करूंगा असिस्टेंट प्रोफेसर, किसकी बात करूंगा, बॉटनी की बात करूंगा, बॉटनी की बात करूंगा। और बॉटनी में मैं बात करूंगा बुक्स की। देखिए ढेर सारे जो है ये बुक्स बनी हुई हैं और स्टडी प्लान। देखिए एक चीज़, जैसे मैं कह दूं कि नहीं आप मुझसे पढ़ेंगे तभी सिलेक्शन होगा, ये बिल्कुल गलत है। आप अपने से भी पढ़ करके सिलेक्शन ले सकते हैं। हाँ, उसमें समय लगेगा, जैसे आप तीन साल चार साल पढ़ेंगे, क्योंकि सिलेबस क्या है जो आपने बीएससी में पढ़ा फिर एमएससी में पढ़ा है ना, तो वो सारी चीज़ें मिल के आती हैं। तो आप अपने से भी पढ़ के सिलेक्शन ले सकते हैं, उसमें समय काफ़ी लग सकता है, लेकिन सिलेक्शन हो जाएगा। आप मुझसे जुड़ेंगे तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन जल्दी होने की संभावना रहेगी। तो मैं आज बात करूंगा बुक्स और स्टडी प्लान की। चलिए हम बात करते हैं। देखिए बुक्स क्या-क्या होंगी। मैं बात कर रहा हूं किसकी, बॉटनी में बात कर रहा हूं, बॉटनी। अब मैं बात कर रहा हूं किसकी, बुक्स की बात कर रहा हूं, बुक्स की। देखिए सिलेबस बहुत होते हैं। आपको जैसे आप पता है कि अगर आप एल्गी, देखिए algae, bryophytes, bryophytes, algae, bryophytes, pteridophytes, pteridophytes, gymnosperms, gymnosperms, gymnosperms. इसके अलावा आप फॉसिल्स की स्टडी करते हैं, फॉसिल्स। इसके अलावा आप बात करेंगे किसकी, बैक्टीरिया की, बैक्टीरिया। आप बात करेंगे वायरसेस की, आप बात करेंगे प्रियॉन्स की, आप बात करेंगे वायराइड्स की, और आप बात करेंगे फंजाई की, फंजाई की। इतना सिलेबस के लिए अगर आप दो किताब ले लेंगे, a text book of botany, a text book of botany किसकी है, वो है त्रिवेदी की, मिश्रा त्रिवेदी की बुक है, उसको ले लेंगे तो आपका काम चल जाएगा। देखिए मैं इतने के लिए आपको बता रहा हूँ कौन सी बुक आपको लेना होगा। तो इसको लेंगे क्या आप, जो बुक है वो मिस त्रिवेदी मिश्रा की बुक है। ये है ए किताब का नाम है a text book, a text book of botany, a text book of botany. ये जो है दो वॉल्यूम में है, वॉल्यूम फर्स्ट है और वॉल्यूम सेकंड है, दो वॉल्यूम में आती है। और ये इसके राइटर मिल जाएंगे आपके, कौन इसके मिलेंगे आपके मिश्रा, आपको मिलेंगे त्रिवेदी, त्रिवेदी, त्रिवेदी एंड मिश्रा, त्रिवेदी एंड मिश्रा की ये किताब है। अगर आप ले लेंगे ये तो आपकी इतनी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी, मतलब कह लीजिए पूरा लोअर बॉटनी प्लस माइक्रोबायोलॉजी। और आगे देखिए, अगर आपको आगे लेना है, जैसे आप जेनेटिक्स लेंगे, जेनेटिक्स के लिए आपको पीके गुप्ता की किताब पढ़ना पड़ेगा, पीके गुप्ता की किताब पढ़ना पड़ेगा। आप पढ़ेंगे साइटोलॉजी के लिए, देखिए साइटोलॉजी के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा सीबी पवार की बुक, सीबी पवार की बुक पढ़ना पड़ेगा, सीबी पवार की बुक। अगर आप फंजाई जैसे उसमें फंजाई की अलग से भी किताब पढ़ना चाहते हैं तो फंजाई के लिए आपको फंजाई के लिए एच सी दुबे की किताब पढ़ना पड़ेगा, एच सी दुबे की किताब आपको पढ़ना पड़ेगा, एच सी दुबे की भी किताब आपको पढ़ना पड़ेगा। और वैसे आप जो a text book of botany volume first volume second लेंगे तो वहाँ भी काम चल जाएगा, लेकिन चूंकि तैयारी आप कर रहे हैं किसकी, assistant professor की, तो वो बड़ा एग्जाम है, तो जितनी किताबें पढ़ लेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। आप जैसे देखते हैं कि एल्गी की, आप ब्रायोफाइट्स की, टेरिडोफाइट की, ये वशिष्ठा की भी बुक आती है, वशिष्ठा की भी बुक आती है, उसको भी लोग पढ़ते हैं। इसके अलावा अगर आपको प्लांट फिजियोलॉजी।
प्लांट फिजियोलॉजी पढ़नी है, प्लांट फिजियोलॉजी, तो ये किताब आप ले लेंगे एच एन श्रीवास्तव की, एच एन श्रीवास्तव की आप किताब ले लेंगे तो आपका काम चल जाएगा, एच एन श्रीवास्तव की। लेकिन अगर आप चूंकि तैयारी कर रहे हैं कि इसकी असिस्टेंट प्रोफेसर की, तो सैलिसबरी एंड रॉस एक फॉरेन राइटर की बुक है, सैलिसबरी एंड रॉस, वो भी, उसको भी आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आपको देखिए जब आप आगे पढ़ेंगे इसमें तो इकोलॉजी के लिए, इकोलॉजी के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा किसकी किताब, पीडी शर्मा की किताब पढ़ना पड़ेगा, पीडी शर्मा की किताब आपको पढ़ना पड़ेगा इकोलॉजी के लिए। इसके बाद देखिए आपको अगर पढ़ना है taxonomy, taxonomy of angiosperms, taxonomy of angiosperms, तो इसके लिए आपको जो किताब लेना पड़ेगा वो सिंह एंड जैन की किताब लेनी पड़ेगी, सिंह एंड जैन की। इसके अलावा आपको लेना पड़ेगा ये जीएल चोपड़ा की भी बुक है, जीएल चोपड़ा, क्योंकि सारे फैमिली इसमें नहीं आते सिंह एंड जैन के, तो जीएल चोपड़ा में भी कुछ फैमिली है, तो आपको जीएल चोपड़ा और सिंह एंड जैन की दो किताबें आपको टेक्सोनॉमी के पढ़नी पड़ेगी। और देखिए आपको मॉर्फोलॉजी अगर पढ़नी है, प्लांट मॉर्फोलॉजी, प्लांट मॉर्फोलॉजी पढ़नी है तो इसके लिए आपको किताब लेना पड़ेगा एमपी कौशिक की, क्योंकि एमपी कौशिक का जो पुराना एडिशन है उसमें बहुत ही बढ़िया से प्लांट मॉर्फोलॉजी दिया हुआ है। अगर आपको पढ़ना है क्या, देखिए एम्ब्रियोलॉजी, प्लांट एम्ब्रियोलॉजी पढ़ना है, प्लांट एम्ब्रियोलॉजी पढ़ना है तो इसमें देखिए भोजवानी भटनागर की बहुत अच्छी बुक है, भोजवानी, भोजवानी एंड भटनागर की ये किताब बहुत ही अच्छी किताब है, भोजवानी एंड भटनागर की, आपको पढ़नी पड़ेगी, पढ़नी पड़ेगी। इसके अलावा आपको देखिए अगर आप इकोनॉमिक बॉटनी पढ़ते हैं, इकोनॉमिक बॉटनी के लिए आपको बीपी पांडे की किताब पढ़नी पड़ेगी, बीपी पांडे की किताब पढ़नी पड़ेगी, बीपी पांडे। इसके अलावा आपको प्लांट पैथोलॉजी के लिए, प्लांट पैथोलॉजी के लिए आपको बीपी पांडे की किताब पढ़नी पड़ेगी, बीपी पांडे की। प्लांट पैथोलॉजी के लिए भी इनकी किताब है, इकोनॉमिक बॉटनी के लिए। इसके अलावा आपको प्लांट एनाटॉमी के लिए, प्लांट एनाटॉमी प्लांट एनाटॉमी की किताब के लिए आपको तयल की बुक पढ़नी पड़ेगी, तयल की बुक पढ़नी पड़ेगी प्लांट एनाटॉमी के लिए, तयल की बुक पढ़नी पड़ेगी। इसके अलावा आपको एलेवेंथ ट्वेल्थ के एनसीईआरटी भी पढ़नी पड़ेगी। तो इसके अलावा देखिए जो बुक्स है आपका वो क्या है, वो है आपका NCERT, NCERT eleventh, eleventh and twelfth, eleventh and twelfth. तो एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के एनसीईआरटी भी पढ़नी पड़ेगी। इतनी किताबें पढ़नी पड़ेगी और आपको जम के पढ़ना पड़ेगा अभी से सात से आठ घंटे। लेकिन अगर आप मुझसे जुड़ते हैं तो आपको कोई किताब की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। किसी किताब को मैं सारी चीज़ें बड़े सिस्टमेटिक वे में लिखवा देता हूँ, सारी चीज़ें प्रैक्टिस करवा दूंगा। सिलेक्शन आप अपने से भी पा जाएंगे, मुझसे जुड़ेंगे तो थोड़ा जल्दी पा सकते हैं आप। और इतनी जो किताबें की लिस्ट मैंने बताई, ये किताब लेने से आप बच जाएंगे। और देखिए असिस्टेंट प्रोफेसर का एक नया बैच मैंने लॉन्च किया है, इसका नाम ही असिस्टेंट प्रोफेसर बैच 2024। ये विशेष तौर से यूपीपीएससी जीडीसी के लिए है, क्योंकि उसकी वैकेंसी बिल्कुल कभी भी आ सकती है। और ये देखिए असिस्टेंट प्रोफेसर बैच 2024 बॉटनी में इसकी फ़ीस है बीस हज़ार, लेकिन स्पेशल ऑफर में फ़ी सेवन थाउजेंड केवल है। और एक कूपन कोड भी दिया गया है यस बीस चौबीस, अगर ये लगाएंगे तो फीस केवल आपको छः हज़ार देना पड़ेगा। ये दो नंबर दिए गए हैं, nine six two eight nine five nine two three seven, eight three one eight four eight nine two nine one. आप व्हाट्सएप मैसेज भी छोड़ सकते हैं, आप कॉल भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने बता दी, बुक्स की पूरी लिस्ट मैंने दे दी। पढ़ाई आपको जम के करना पड़ेगा, सात आठ घंटे पढ़ना पड़ेगा। भैया असिस्टेंट प्रोफेसर की नौकरी है। और मैं एक चीज़ और बता दूं, एक बहुत बड़ी बता दे, बात मैं बताने जा रहा हूं। अगर आप ये डिग्री का यूपीएचएससी से जो असिस्टेंट प्रोफेसर बनते हैं, जो आपका अशासकीय महाविद्यालय होते हैं, वो और ये में अंतर ये है कि ये आप क्लास वन गजटेड अफसर होते हैं। अगर आप राजकीय डिग्री कॉलेज में आपका असिस्टेंट प्रोफेसर चयन होता है तो आपके आगे लिखा रहेगा क्लास वन गजटेड अफसर, तो गजटेड अफसर भी हो जाते हैं। तो इतनी अच्छी नौकरी कहाँ मिलेगी? तैयारी के लिए आप मुझसे पढ़ने के लिए Teachers Academy पर जुड़ सकते हैं। ओके बेटा जी, thank you बेटा जी, thank you बेटा जी।